कृषि के क्षेत्र में भारवाही पशुओं की आर्थिक क्षमता और उपयोग संबंधी दक्षता में सुधार लाने के लिए अखिल भारतीय समन्वित अनुसंधान परियोजना में तेज गति से काम हो रहा है। परियोजना का मुख्य लक्ष्य पशु शक्ति आधारित उपकरणों एवं यंत्रों को विकसित करने के साथ इस स्रोत के उपयोग को बढ़ावा देना है। वेज हल का उपयोग पहाड़ी क्षेत्रों में संकरे स्थानों पर गहरी जुताई और पडलिंग प्रचालन के लिए ये एक आधुनिकतम हल है। ये उपकरण खेती और किसानों के लिए बेहद कारगर साबित हो रहा है। इसकी कार्यक्षमता पारंपरिक हल की तुलना में तिरपन प्रतिशत अधिक है। फसल अवशेष संग्राहक का उपयोग बुआई से पहले खेत से डंठलों को एकत्रित करने के लिए किया जाता है। ये यंत्र 88 प्रतिशत अतिरिक्त दक्षता के साथ उपयोगी साबित हो रहा है। पशुचलित खूंटे युक्त चक्रीय उन्नत मचाई यंत्र का उपयोग धान की खेती के लिए गीली मिट्टी वाली अवस्था में पारंपरिक पडलर की तुलना में ये अधिक उपयोगी सिद्ध हो रहा है। बैल चलित आठ कतार ड्रम युक्त बुआई यंत्र से धान के अंकुरित बीज को गीली जमीन में कतार में बोया जाता है। यह यंत्र हाथ से की जाने वाली रोपाई की तुलना में ज्यादा उपयोगी है। इस उपकरण के उपयोग से कठोर श्रम के साथ इस पर होने वाले व्यय में भी कमी आई है। पांच कतारी बहुफसलीय बीज एवं खाद बुआई यंत्र का उपयोग विभिन्न फसलों के बीजों जैसे गेहूं, मक्का, उड़द और मूंग आदि की बुआई हेतु किया जाता है। यह यंत्र कतारबद्ध बुआई को आसान बनाता है। पशुचलित बहुफसलीय बीज बुआई यंत्र गेहूं, मक्का, काला चना और मूंग की बुआई के लिए बेहद कारगर साबित हो रहा है। पारंपरिक बुआई की विधि की जगह इसके उपयोग से किसानों को 45 प्रतिशत श्रम और 30 से 40 प्रतिशत समय की बचत हो रही है। साथ ही इस पद्धति से चौसठ प्रतिशत की अभूतपूर्व बचत भी बुआई की लागत में हो रही है।